आज के इस वीडियो का टॉपिक है recognition of gross revenue method. ये बेसिकली मेथड है बाय प्रोडक्ट की कॉस्टिंग का। सबसे पहले अगर बात करें बाय प्रोडक्ट की, तो जब एक सिंगल प्रोडक्शन प्रोसेस में से मेन प्रोडक्ट के अलावा कोई और प्रोडक्ट बनता है, कोई सेकेंडरी प्रोडक्ट बनता है, तो वो सेकेंडरी प्रोडक्ट बाय प्रोडक्ट कहलाता है। जैसे कि लेट सपोज एक कंपनी है XYZ ऑयल रिफाइनरी, जो कि ऑयल को रिफाइन करती है। वो खाम तेल में से पेट्रोल और डीजल को निकालना उसका मकसद है, वो पेट्रोल और डीजल में डील करती है। लेकिन अब लेट सपोज कि पेट्रोल और डीजल के अलावा एक वो और प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो जाती है जिसका मकसद नहीं था कि उस प्रोडक्ट को बनाया जाए, लेकिन फिर भी वो प्रोडक्ट जो है इस प्रोडक्शन प्रोसेस में से निकल आती है। तो ये जो दो प्रोडक्ट्स हैं ये तो ज्वाइंट प्रोडक्ट्स कहलाएंगी, ये मेन प्रोडक्ट हैं। लेकिन जिसको बनाने का मकसद नहीं था, जो इन दोनों प्रोडक्ट से हट के है, उस प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट सेकेंडरी प्रोडक्ट है और उस प्रोडक्ट को हम कहेंगे कि वो बाय प्रोडक्ट है। अब यहाँ पर ज्वाइंट प्रोडक्ट की तो वैल्यूज इक्विवेलेंट होती हैं, तकरीबन एक जितनी होती हैं, लेकिन जो बाय प्रोडक्ट है वो ज्वाइंट ज्वाइंट प्रोडक्ट की वैल्यू से बहुत कम वैल्यू की मालिक होती है। अब क्योंकि क्रूड ऑयल एक सेम प्रोसेस से उसने इन तीनों प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर किया है, तो एक सेम कॉस्ट लगेगी इस पर, जिस कॉस्ट को हम कहेंगे कि ये ज्वाइंट कॉस्ट है। इस कॉस्ट को कॉमन कॉस्ट भी कहा जाता है। अब जब ज्वाइंट कॉस्ट है, सेम है इन तीनों प्रोडक्ट्स के लिए, पेट्रोल के लिए, डीजल के लिए और पैराफिन के लिए, और हम कह देते हैं कि जो ज्वाइंट कॉस्ट है, जो सेम कॉस्ट इन तीनों प्रोडक्ट्स पे लगी है, वो लगी है एक लाख रुपए की। अब इस मेथड के थ्रू, Gross Revenue मेथड के थ्रू हमने ये देखना है कि ये एक लाख रुपए बाय प्रोडक्ट को किस तरह से चार्ज किए जाएंगे। तो यहाँ पे Gross Revenue मेथड या Gross Revenue रिकग्निशन मेथड ये कहता है कि जो ज्वाइंट प्रोडक्शन कॉस्ट है, ये जो एक लाख रुपए की कॉस्ट है, ये बाय प्रोडक्ट को अपोर्शन नहीं की जाएगी। अब ये बाय प्रोडक्ट को अपोर्शन क्यों नहीं की जाएगी, तो इस मेथड में ये कहा जाता है कि क्योंकि मकसद सिर्फ और सिर्फ ज्वाइंट प्रोडक्ट्स बनाना था, पेट्रोल और डीजल, तो इस वजह से ये जो प्राइम ये जो कॉस्ट है ज्वाइंट कॉस्ट, ये सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी या मेन प्रोडक्ट्स को चार्ज की जाएगी, बल्कि बाय प्रोडक्ट को चार्ज नहीं करेंगे। इस मेथड का ये कंसेप्ट है कि बाय प्रोडक्ट को कोई भी ज्वाइंट प्रोडक्शन कॉस्ट चार्ज नहीं की जाएगी। अब यहाँ पर इस मेथड को कंपनी क्यों इस्तेमाल करती है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में या बाय प्रोडक्ट के लिए, तो क्योंकि यहाँ पर एक एक पॉइंट आता है, इस सिचुएशन में कंपनी इस मेथड को इस्तेमाल करती है जहां पर यह कहा जाए कि जो बाय प्रोडक्ट है उसने सेल हो जाना है स्प्लिट ऑफ पॉइंट पर। तो अगर कंपनी की by product split off point पर सेल हो सकती है, तब कंपनी इस ग्रॉस रिकग्निशन मेथड को इस्तेमाल करेगी बाय प्रोडक्ट की कॉस्टिंग के लिए।
अब यहाँ पे मजीद एक क्वेश्चन रेज होता है कि हम बाय प्रोडक्ट को कॉस्ट नहीं चार्ज करते बल्कि प्राइमरी प्रोडक्ट को कॉस्ट चार्ज करते हैं। तो जब प्राइमरी प्रोडक्ट को कॉस्ट चार्ज करेंगे तो बाय प्रोडक्ट को किस तरह से डील करेंगे? हमने यहाँ पर कहा कि बाय प्रोडक्ट जो है स्प्लिट ऑफ पॉइंट पर सेल होगी तब इस मेथड को इस्तेमाल करेंगे। तो फिर बाय प्रोडक्ट के लिए क्या ट्रीटमेंट होगा? बाय प्रोडक्ट बेसिकली कंपनी को रेवेन्यू जनरेट करके देगी। और रेवेन्यू क्यों जनरेट होगा? क्योंकि इस मेथड का मेन पर्पस ये है कि ये जो बाय प्रोडक्ट है इसने सेल होना है स्प्लिट ऑफ पॉइंट पे। अब जब इसने स्प्लिट ऑफ पॉइंट पर सेल होना है तो फर्दर इस पर कोई भी कॉस्ट नहीं लगेगी क्योंकि यहाँ पर ये सेल हो जाएगी। तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि ये जो बाय प्रोडक्ट थी पैराफिन, इससे जो रेवेन्यू जनरेट होगा वो होगा रुपीस टेन थाउजेंड का। अब इस टेन थाउजेंड रुपीस को कहाँ पर चार्ज करेंगे, इस टेन थाउजेंड रुपीस के रेवेन्यू का क्या करना है, इसको हम मजीद जान लेते हैं। क्योंकि ये हम जो मेथड पढ़ रहे हैं ये Gross Revenue है, तो Gross Revenue की हमने रीजन भी देख ली कि यहाँ पर Gross Revenue लेते क्यों हैं, क्योंकि अजम्पशन ये है और यहाँ पर सिचुएशन ये है कि जो बाय प्रोडक्ट है उसने स्प्लिट ऑफ पॉइंट पर सेल हो जाना है, तो इस पर मजीद कोई भी कॉस्ट नहीं लगेगी। जब मजीद कोई भी कॉस्ट नहीं लगेगी तो यही जो Gross Revenue है यही कंपनी के लिए नेट रेवेन्यू भी होगा। तो यहाँ पे इसलिए हम Gross Revenue को लेते हैं क्योंकि इसमें कोई कॉस्ट नहीं होती, तो इसी को हम नेट रेवेन्यू भी कंसीडर करेंगे। Gross Revenue बेसिकली वो रेवेन्यू होता है जो कोई भी एक्सपेंस लेस करने से पहले का होता है। तो यहाँ पे कोई एक्सपेंस है ही नहीं, इसीलिए हम डायरेक्टली ग्रॉस प्रॉफिट को ले रहे हैं और इसी को हम ट्रीट करेंगे कि ये नेट प्रॉफिट है, नेट रेवेन्यू है, सॉरी। तो अब यहाँ पर जब Gross Revenue होगा तो उस Gross Revenue को कंपनी चार तरह से, चार तरह की अप्रोचेस यूज करके प्रेजेंट कर सकती है, जिसमें अगर जो सबसे पहली अप्रोच के बारे में बात करें तो कंपनी इसको as a other income treat कर सकती है, क्योंकि ये रेवेन्यू है इसलिए कंपनी इसको as a other income treat कर सकती है। अभी एज अ अदर इनकम कहाँ पर ट्रीट करेगी, जहां हम finance statement of profit and loss बनाएंगे तो उसमें ऑपरेटिंग इनकम ऑलरेडी शो की जा रही होगी। हम एज्यूम कर लेते हैं कि जो ऑपरेटिंग इनकम आएगी वो आएगी एक लाख रुपए की। अब अदर इनकम में हम revenue from sale of by product लिखेंगे और यहाँ पर जो दस हजार रुपए का Gross Revenue आया है उसको एड बैक कर देंगे, तो ये इनकम बिफोर टैक्स हो जाएगी एक लाख दस हजार रुपए की। अब यहाँ पर कंपनी की अपनी पॉलिसी के मुताबिक देख लेगी कि उसने अदर इनकम को ट्रीट करना है as a other income sale of revenue of by product को ट्रीट करना है या नहीं करना। दूसरी जो अप्रोच है वो ये है कि कंपनी इस रेवेन्यू को एज एन एडिशनल रेवेन्यू भी ट्रीट कर सकती है।
एडिशनल रेवेन्यू जब वो ट्रीट करेगी तो वो क्या करेगी कि सेल ऑफ मेन प्रोडक्ट में सेल ऑफ बाय प्रोडक्ट को ऐड कर देगी। हम एज्यूम ये कर लेते हैं कि दो लाख रुपए की जो सेल है वो है मेन प्रोडक्ट की, और साथ ही साथ हमने कहा था कि दस हजार रुपए की जो सेल है वो हो जाएगी बाय प्रोडक्ट की। तो अब जो एडिशनल रेवेन्यू के तौर पे जब इसको ट्रीट करेंगे तो जो कंपनी का टोटल रेवेन्यू या टोटल सेल्स आ जाएंगी वो आ जाएंगी एक लाख दस हजार रुपए की। तो इस एप्लीकेशन को भी कंपनी अपनी मर्जी से कंसीडर कर सकती है। तीसरी जो एप्लीकेशन है वो ये कहती है कि कंपनी कॉस्ट ऑफ सेल में से डिडक्ट भी कर सकती है इस रेवेन्यू को। वो किस तरह से कि यहाँ पे हम देख लेते हैं कि जो कॉस्ट ऑफ सेल्स है, लेट सपोज कि वो कॉस्ट ऑफ सेल्स है सत्तर हजार रुपए की। अभी अगर सत्तर हजार रुपए की कॉस्ट ऑफ सेल्स है तो हमने कहा जो रेवेन्यू आ रहा है वो आ रहा है दस हजार रुपए का। तो अब क्या करेंगे कि इस सत्तर हजार में से दस हजार रुपए को लेस कर देंगे, तो ये कंपनी के पास जो कॉस्ट ऑफ सेल या रिड्यूस कॉस्ट ऑफ सेल आ जाएगी, न्यू या रिड्यूस कॉस्ट ऑफ सेल आ जाएगी, वो आ जाएगी साठ हजार रुपए की। अब कंपनी इस सत्तर हजार रुपए की बजाय सात हजार रुपए को अपने इनकम स्टेटमेंट में रिकॉर्ड करेगी। अब यहाँ पर ये तीसरा भी, तीसरी भी एप्लीकेशन हो गई है। अब जो लास्ट जिस तरीके से, आखिर जिस तरीके से कंपनी इस बाय प्रोडक्ट के रेवेन्यू को ट्रीट कर सकती है वो है deduction from total manufacturing cost. Company के पास जो बाय मेन प्रोडक्ट की टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट होगी उसमें से वो revenue from sale of by product को रिड्यूस कर सकती है। ये भी एक तरीकाकार है। अब यहाँ पर क्या हम एज्यूम कर लेते हैं कि पचास हजार रुपये कॉस्ट है, टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट है पेट्रोल और डीजल की, इसमें से हम लेस कर देंगे इसकी कॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए दस हजार रुपये का रेवेन्यू, तो ये कंपनी के पास चालीस हजार रुपये का deduction from sorry new total manufacturing cost आ जाती है। यहाँ पे हमने टी एम से लिख दिया टोटल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के लिए। तो ये आप कंपनी जो ट्रीट करेगी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को अपने इनकम स्टेटमेंट में, वो ट्रीट करेगी चालीस हजार रुपए की, पचास हजार रुपए की ट्रीट नहीं करेगी, क्योंकि रेवेन्यू ऑफ बाय प्रोडक्ट ने इस मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को रिड्यूस कर दिया है। तो मतलब क्या हुआ कि अल्टीमेटली इन चार तरीकों से इस बाय प्रोडक्ट के रेवेन्यू को ट्रीट करने से हमें ये पता चला कि हर हाल में कंपनी को बेनिफिट होगा और बेनिफिट मॉनेटरी टर्म्स में होगा, मतलब कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज होगा। अब प्रॉफिट क्यों इंक्रीज होगा? क्योंकि हमने देखा कि या तो कंपनी इसको इनकम ट्रीट कर रही है जिसकी वजह से इनकम इंक्रीज हो रही है, या फिर इसको कंपनी डिडक्ट कर रही है कॉस्ट से जिसकी वजह से कॉस्ट रिड्यूस हो रही है। तो इनकम इंक्रीज करे या कॉस्ट डिक्रीज करे, अल्टीमेटली जो प्रॉफिट है कंपनी का वो इंक्रीज करता है। तो जिस तरह से यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि दो जो तरीके हैं उसके मुताबिक हमने डिडक्ट करनी है, मैन्युफैक्चर कॉस्ट को रिड्यूस करना है और जो दो जो मजीद तरीके हैं उसके थ्रू हमने रेवेन्यू को इंक्रीज करना है। तो अल्टीमेटली जो कंपनी का प्रॉफिट है वो इंक्रीज करेगा। इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने देखा कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बाय प्रोडक्ट को कॉस्ट कर सकती है market value sorry gross recognition method के बेसिस पर, जब वो बाय प्रोडक्ट सेलेबल होगा एट स्प्लिट ऑफ पॉइंट।